पूरी तरह से तयार लग रही यहाँ पर ओपनर्स तेज गेंबास को लाया जा रहा है इस छोर से ओहो हो उठा के खेल दिया है खुबसूरत शॉर्ट और यह सीधा बाउंडरी के पाद क्या ना बल्लेबास को देखते हुए कवर्स पे फिल्डर लगा दिया है उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका बहुत ही खराब शॉर्ट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फिल्डर के हाथ में कैच दे रखे ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहाँ मानू सिर्फ चौको और चको में ही तुचस्पी रखते हैं असामना करने के लिए खतरनाग शॉट बॉल की लेंड को जल्दी पिक कर लिया था बल्लेबास ने अब दो से ज्यादा फिल्डर्स इनर सरकल के बाहर लगा सकते हैं कि लाइन और लेंग्स मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्स हैं बल्ले के एक दम बीट से शॉट को माला जबरदस्ट शॉट इसका रॉलर्ट चार रण के लिए और यह थे रण लगता है धीरे धीरे फॉर्म में आ रहे हैं बल्लेबास लगता है अपनी एक अब्रता खो बैठेंट इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुत ही सूजबूज और नियंत रण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहाँ चार रण बहुतरीन टाइमिंग का प्रदर्शन यहाँ एक और बाउंडरी का प्रयास करेंगे देखते हैं कि कि अबाज में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहाँ और यह कि कि अबाज में खेल दिया है और गैप में भी चाजांड बल्ले बास पूरे नियंत रण में थे वहाँ लग रहा है बल्ले बास बहतरी इंशॉट गेंज सीमा रेखा के बाहर और चार रन क्रकनी होगी इस फील्ड के साथ टाइरेक्ट हिट फील्डर का और एक बहुत ही महत पूर्ण विकेट बहुत ही पूल्ड वेधरीन लाइन लेंग्द और सटिक निशाना बिलाश होकर पैविलियन के तरफ प्यारी करते हुए प्यारी करते हैं और जाप में भी चार रन बल्लेबाज पूरे नियंद रन में थे वहां तवर पर फील्डर लगाया गया है वहां की तूर्टी से मारा है इस शाट को शाट लगाया बल्लेबाज ने दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं यही पारी की आखरी गेंद आपके सामने उठा के खेल दिया है गैप में गई और यह बैतरीन चौका इसी के साथ पहले इनिंग्स की समापती यह देखना बहुती दिल्चस्प होगा कि क्या रन नीती के साथ आते हैं बल्लेबाज यहां इससे चेस करने इस आकरामक फील्ड के साथ तो बहुती सूजबूच और नियंतरन के साथ गेंद बाजी करनी होगी यहां यार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए यह जवाब शॉट एक पल में लगा कि गेंद बाजी के लिए यहां जवाब शॉट एक पल में लगा कि गेंद बल्ले से लगी और दूसरे ही पल में बाउंडरी के गेंद बाजी के लिए यहां और यह चार रन बोलर को अपनी लाइन एंड लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ खुप्सूरत शॉट और चार रन गेंद बास के चक्के छुड़ाते हुए बॉल सीधे बॉल्ग हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाये थे यहां और यह आउट बेट्वीन तो विकेट्स रही है कि मानो ऐसा लगता है कि कोई इन्हें नहीं रोख सकता एक एक एक्स्ट्रा रन चुराने से कोई मौकार नहीं था वहाँ पर बॉल सीधा सीमा रेखा के बाहर बहुत ही नजाकत से उठा दिया है वहाँ छे रन वोहो जब ये मारना शुरू करते हैं इनको रोखना पुश्किल है उन्दा शॉट गेलबास की कोई गलती नहीं मगर फिर भी चार रन कवर पे फीलडर तैनाथ किये हैं कैप्टन ने उठा के खेल दिया है खुपसूरत शॉट और ये सीधा बाउंडरी दर्शक भी बड़े ही जोश में लग रहे हैं उठा दिया है छे रन जैसे ही बैट पे लगी थी एक बार मारा है क्या वो तो बारा मार पाएंगे अपनी चतुराई से बल्ले बास को चार में फासाइन होने बढ़िया गेंद बाजी बल्ले बास तयार अपनी पहली गेंद का सामना करने के लिए और ये चार रन खूपसूरत तक्नीक का प्रदर्शन इनकी आकरमक बल्ले बाजी से जाने जाते हैं ये बोल्ड वेधरीन लाइन लेंग्थ और सटीक निशाना प्रदर्शन लेंद सटीक रखनी होगी इस फील्ड के साथ फील्डर तैननाथ किये हैं कैप्टन ने बहिया शाट और बाल सीधे बाउंडरी लाइन की तरफ तब फुल फ्लो में खेलते हैं तब इनकी बल्ले बाजी देखने लाइक होती है लाइन और लेंग्ट मापने में तो एक सेकेंड नहीं लगाते ये बहुत ही बढ़िया सिक्स किये हैं कैप्टन ने बल्ले के एस्टम बीट से शॉट को मारा जबरदस्थ शॉट गेन स्टेडियम के कौन से हिस्से में जागिरेगी जैसे अंग्रेजी में कहते हैं फॉर्म ओफ इस लाइफ वाह क्या बात है बहुत ही बढ़िया सिक्स जाने जाते हैं ये बल्ले बाज ऐसे शॉटों के लिए और जब फॉर्म में ये एक ऐसे बल्ले बाज हैं जो ग्राउंड के किसी भी कोने में मार सकते हैं चलिए देखते हैं अगली गेन कहां मारेंगे बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बॉंडरी लैंग के पार छे रन इतना खुल के खेलते हैं मानों हर बॉल पे चक्का मार देंगे और इसी के साथ मैच समाप गेन बाजो ने तो आज कमाली कर दिया बहुती ज़्यादा नियंतरन के साथ बोलिंग की है अज आखिर में ऐसा लग रहा था कि बल्ले बाजो के लिए ये स्कोर तो बहुत जादा है